जन्पत संबल की चंदोसी कोटवालिक शेत्र में वृद्ध की घर में गोली मार कर हत्या बेके पर हत्या करने की आशंता इस दुनिया में पैसे और संपत्ती के सामने सारे विष्टे और संबंद बोने सावित होते हैं और संपत्थी के लालष में सगे संबंधी भी किसी हद तक गुदर जाते हैं जनपत संबल की चंदौसी कोत वाली छेत्र के लोधियान महले से विश्टो का फून करने का एक ऐसा ही मामला सामने आ रहा है जहाँ पर सगे बेटे पर ही अपने पिता की हत्या करने का मामला सामने आया है आपको पता दें कि लोधियान महले में रहने वाले दुर्जन सिंग के दो बेटे थे जिन्होंने अपने बड़े बेटे चरण सिंग को पांच वर्ष पूर्व घर से निकाल दिया था जिसके बाद वह अपनी पत्मी और बेटी के साथ किराए के मकान में रहने लगा जबकि घर पर दुर्जन सिंग का छोटा बेटा शेर सिंग और बेटी आरती ही रहते थे मकान भी शेर सिंग के नाम था बीती रात शेर सिंग ने गोली मार कर अपने पिता की हत्या कर दी जिसके बाद सूचना मिलते ही कोतवाली पुलिस मौके पर पहुची और शव को कबजे में लेकर पोस्टमाटम के लिए भेज दी अमरेतक के बड़े बेटे चरंड सिंग ने अपने छोटे भाई पर हत्या का आरोप लगाते हुए एक तहरीर कोतवाली प्रभारी को दी है क्या हुआ यह कैसे मोत हुई इनकी कौन है आपके यह मार पिदा जी है कैसे हो गटना क्या हुआ यह पता नहीं मेरे बास दो रात के साड़े बाए फोन पोचा बहिया का तो बहिया को आरती बहिन के पापा को मअने मार अब किसीने इतनी बात हुआ आपके मिना थे kole रहती अब कुछ नहें करते है अब कुछी नहीं करता है क्या है उसक्या documentation पता नहीं कुछ वहह की कितीन है और क्या बता है बस इतनी बात हुई है पिस समय की घठना है यह रात के सब्सक्राइबारजी की बात है कि आप नो का पर चला सारे बार पोच्छा हमारी फोलिस आई थी मोगे पर मुझे ने परता मैं तो कि काउं से आहीं हूं जारी जारी कि आनाम है आपका